नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है CarInfoStudio में। CarInfoStudio के इस एपिसोड में हम सीखेंगे कि कैसे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में टाइम को सेट किया जा सकता है। तो ये time setting मैं बताने वाला हूँ स्पेशली फॉर Wagon R 2019 model के अंदर। अगर आपके पास LXI, VXI, ZXI या कोई भी मॉडल है Maruti Wagon-R का 2019 मॉडल का, तो उसके अंदर अगर आप time setting करना चाहते हैं तो इस वीडियो की मदद से आप आसानी से time setting कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो इस समय मैं Maruti Wagon-R के अंदर हूँ, ये VXI model है जैसा कि आप देख रहे हैं, और मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप time setting कैसे कर सकते हैं। अगर आपकी क्लॉक, ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में क्लॉक जो डिस्प्ले हो रही है, इसमें अगर टाइम गलत चल रहा है तो आप उसको सेट कर सकते हैं। इस समय तीन बज के सत्रह मिनट हुआ है, तो देखते हैं कैसे करते हैं। राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नॉब है, एक लंबी सी स्टिक है, तो इसकी हेल्प से हम करते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको प्रेस करके रखना है। तो आपको दो सेकंड प्रेस कर करके रखना है और थोड़ी दो सेकंड बाद आपको एक बीप सुनाई देगी और हम मेन्यू मोड के अंदर आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू देख सकते हैं। और फिर से जब मैं नॉब को सिंगल प्रेस करता हूँ तो ये मेन्यू पे नेविगेट करता है। अब देखिए, जैसे क्लॉक है, फ्यूल है, सेटिंग्स है और डोर्स है, वो सारी सेटिंग्स मेन्यू मुझे दिख रही हैं और मैं एक एक करके उन पे जा सकता हूँ और उनको चेंज कर सकता हूँ। लेकिन हमारा फोकस है क्लॉक। तो क्लॉक को चेंज करने के लिए हमें फिर से इसी नॉब को दो सेकंड के लिए दबा के रखना है। आपको हल्के से प्रेस करना है, प्रेस करके रखिए, दो सेकंड बाद छोड़ दीजिए जैसे ही बीप की आवाज़ सुनाई दे। और जैसे ही बीप की आवाज़ सुनाई दे, आप देखेंगे स्क्रीन पे आपको लिखा हुआ मैसेज आएगा क्लॉक एडजस्टमेंट। इसका मतलब है आप एडजस्टमेंट मोड के अंदर आ गए हैं। देखिए मैं फिर से दिखाता हूं आपको, क्लॉक एडजस्टमेंट मोड में हम आ गए और आवर्स वाला नंबर ब्लिंक करने लगेगा। और अगर आप दो सेकंड रुकते हैं उसके बाद ये ऑटोमेटिकली मिनट्स वाला नंबर ब्लिंक करेगा, तो आप उसको भी एडजस्ट कर सकते हैं। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं कि कैसे करना है। देखिए मैं आवर्स वाला नंबर को एडजस्ट कर रहा हूं। अब सिंपली मैं नॉब को प्रेस कर रहा हूं और आवर्स नंबर बढ़ रहे हैं, one two three four five six and so on. मैंने इसको चार बजे पे सेट कर दिया है और मैं दो सेकंड के लिए पॉज लेता हूं। वैसे ही मिनट्स वाले नंबर पे ब्लिंक होना शुरू होगा, फिर उसके बाद मैं तुरंत ही एडजस्टमेंट शुरू करूंगा। तो जैसे ही ब्लिंक होने लगेगा मैं नॉब को प्रेस करके मिनट्स को सेट करूंगा।
मैंने चार अट्ठाईस पे सेट किया है। अगर आप चार पचास, चार, उसके बाद चार बावन, तो आपको नॉब को प्रेस करते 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 उतने मिनट्स एडजस्ट करने हैं। और मिनट्स एडजस्ट होने के बाद आप पाँच या सात सेकंड के लिए छोड़ देते हैं तो जस्ट बाद ही एडजस्टमेंट मोड से ये बाहर आ जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और अभी हम मेन्यू मोड में आ गए, लेकिन हमें मेन्यू मोड से बाहर आना है। उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए हमें एग्जिट करना होगा। तो फिर से हम इसी बटन को यूज़ करेंगे, इसी नॉब का यूज़ करेंगे और एंड पोजीशन पे आएंगे और वहां से हम एग्जिट होंगे। तो फिर से आपको इसी नॉब को प्रेस करना है, light, security, fuel, clock, default, end. जैसे ही एंड दिखे वैसे ही इस नॉब को दो या तीन सेकंड के लिए प्रेस करिए और छोड़ दीजिए। जैसे ही आप छोड़ेंगे तीन सेकंड बाद आपको ये इन्फो स्क्रीन, जो आपको इन्फो एलईडी है, आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी, जिसमें आपकी नॉर्मल इन्फो आती है, फ्यूल की, फ्यूल रेंज एंड एवरेज। और आप देख सकते हैं आपने जो टाइम सेट किया था वो आसानी से यहाँ पे सेट हो चुका है और अब ये प्रॉपर वर्क करेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Wagon R के अंदर और इससे मिलती जुलती सिमिलर गाड़ियों में भी टाइम सेट कर सकते हैं बहुत आसानी से। अगर दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के कुछ और यूज़फुल वीडियोस के साथ हम जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।